कल्वा कि एसान देयाः अधिया एपिजेनेटिक होमियोपैती के माधियम से जेनेटिक उप्चार का एक नया उध्धारन और असाध्य बिमारी का मिला नया जड़ेट Nature है अनुसंदान का पहला चरण सफलताहला या या क्रोनीट आसाध्य बिमारी एपिजेनेटिक होमियोपेथी एक नई उमीद एडवांस हेल्थ में होता है यह जड़ से अद्भूत उपचार है ऐसे जानकारी आयोजेत्र परिशत के दोरान डॉक्टर रवी वेरागडे द्वारा दी गई है इस दोरान हमारी संबाददाता शृतिजाद देशमुक ने खास बातचित की है डॉक्टर रवी वेरागडे से आये डालते हैं इस रिपोर्ट पर एक नजर एपिजेनिटिक होमेपेथी के माध्यम से डॉक्टर रवी वेरागडे इन्होंने जेनिटिक उपचार पद्धिती का एक नया एक्जांपल पूरे समाज के सामने रखा है उनसे जानते हैं कि किस तरह का वो उधारन है क्या बताओगे हम इडवांस हेल से 28 साल से इन बास पर रिसर्च कर रहे है कि जो असाध्य कही जानी वेली बीमारी है जो बीमारियों को पहले दिन कहा जाता है कि इसका कोई इलाज नहीं गोली जिन्दगी पर या पूरी जनन तक खानी पड़ेगी इन बिमारियों का इलाज कैसे किया जाए पूरा 28 साल रिसर्च करने के बाद हमें पता चला कि होमेपिती की थोड़ा उच्च तम लेवल जेनेटिक होमेपिती और AP जेनेटिक होमेपिती पद्दती से अगर इलाज किया जाए तो ये बिमारिया रिवर्ज भी हो सकती है और खतम भी हो सकती है ऐसी ही एक अद्भूत केस थी जेनेटिक डिफेट की जिसमें जो बच्चा जब पैदा हुआ तो इसे गुपतांग नहीं थे इसे कहते एंबीग्यूस जेनेटेलिया या इंटरसेक्स अब ये गुपतांग नहीं थे अब ये तो डिफेक्ट है ये तो कोई बीमारी भी नहीं है तो सभी डॉक्टरस नहीं नहीं कहा था कि इसका कोई इलाज नहीं है इन्होंने भारत के सभी बड़े अस्पताल, भारत के बात विदिश के सभी बड़े अस्पताल, सब सब डॉक्टर से बात की, कि ये एम्बीग्योज जिनेटेलिया, जो बच्चे को चाही नहीं, उसका क्या किया जाए? सब ने कहा, ये बीमारी नहीं है, इसका तो उपचार संभवी नहीं है, तो 16 साल का जब हो जाएगा न, तो हम प्लैसिक सजरी करके, इसे आपको जो जेंडर चाहिए, लड़की के गुपतांग चीए तो लड़की के वाली प्लैसिक सजरी कर देंगे, लड़के के अज़न में थी, तो ऐसे हम सेमिनार लेते थे पूरे और इंडिया में, तो ऐसी हम सेमिनार ले रहे थे उसमें, इसके ये बच्चे के पापा है, उन्हेंने कहा, सर जेनेटिक डिफेक्ट वाली केसे आप लेंगे क्या, तो तब तक हमने जेनेटिक हेल्ट एक्सपर्ट बो और यह केस चैलेंजिंग है करना चाहिए, कोशिश तो करना चाहिए, उन्हें कहां सर आप पहले डॉक्टर है जिन्होंने पूरे दुनिया में कहां इसमें कुछ हो सकता है, तो चली यह केस आपको दी, आप कीजे इस पर, हमने उस पर काम शुरू किया, अप एपी जरेटिक ह हो गया कि यह कंफर्म लड़का बनेगा, आज चार सा हो चुके है, यह बच्चों को नॉर्मल गुपतांग है, यह बच्चा आज शान से, रेस्पेट से लड़का बनके जी पा रहा है, और उसके पेरेंट्स भी बहुत रिलाक्स है, कि अब वो बच्चा कंफूजन में नह करना चाहिए, अब आप कहेंगे सर, क्या इनमें भी सम्भो है, तो हमने ऐसे ही रिसर्च किया, chronic pancreatitis पर, इसके 500 से 600 से ज्यादा केसे हमारे पास है, इसमें हमने कुछ केसे को सेलेट किया, और इस पर रिसर्च किया, जो तकलीफ वाले केसे से, जो बहुत पेन में है, जिसक केसे से, जो सारे बड़े से बड़े अस्पितल में अल्डिरी जा चुके है, भारत का जो सबसे बड़ा हस्पितल आपको पता है न, वो वहाँ पर भी जा चुके है, सारे अस्पितल से वो हार चुके है, और हमारे यहाँ पर उसे दो दिन में, तीन दिन में, और जादा से जादा पास दिन में 90 प्रतिशत लोगों को फायदा होना शुरू हो गया तो ये पास दिन में है उसके बाद हमने 365 दिन इलाज किया पूरे साल बर का फॉलोप लिया इसमें जादातर लोगों की जिन्दगी बदल चुकी है पहले वो तरस्त थे तकलीफ में थे दर्द के करण आज वो लाइफ को एंजॉय कर रहे है फैमिली के साथ एक अच्छी जिन्दगी जी रहे है ऐसे ये अद्भूत एपिजनेटिक होमेपेती का अवेरनेस लोगों में फैल ना चीए इसलिए प्रेस कॉंफरस अलेंज की गई ताकि आज के बाद कोई भी वेक्ति हिम्मत नहीं हारेगा ना उमीद नहीं होगा क्यों उसे पता है कि एपिजनेटिक होमेपेती उमीद की एक किरन तो बाकी है हमारे साथ थे डॉक्टर रवी वेरागडे और इन्होंने जो है एपिजनेटिक होमेपेती में जिस तरह के धारन समाज के सामने रखे है इसका जरूर लाब ले ऐसे अपिल भी उन्होंने की है क्यामेरा परिसन अजित कुवर के साथ मैक्षेति जादेश मुग बीसीन नियूस नागपोर